हलो गाईज वेलकम बैक टो नदर वीडियो गाईज अगर आप क्रेड़ काड के यूजर है तो कभी-कभी क्या होता है आपको और अस्टेंडिंग एमांट जो है माइनस में चला जाता जैसा कि मैं तो यहाँ पे पहले मैं यह आपको दिखा देता हूं मैं अपना और अस्टे क्रेड काड के यूजर है तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे पहले इसको ओपन कर लेता हूं क्रेड काड जो है मेरा फिलिप काड एक्सिस बैंक वाला देख सकते हैं एक्सिस बैंक फिलिप काड वीजा क्रेड काड यहां पे है अभी देखिए टोट Double Auto Standing Amount जो माइनेस मे जा चुका है यानिए Mाइनेस 4,300 तीरपड़ रुपभीजा, यहाँ पीरा सीन्डिङ Brot तो देखे सबसे पहले मेरा 35,000 रुपए है तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर credit limit जो है total मेरा 65,000 रुपया है ठीक है और unbuild amount जो है मेरा 41,432 रुपया 22 पैसा है उसके बाद available credit limit इतना है मतलब यह मेरा total limit है ठीक है और अभी बचा हुआ मेरे credit card में कितना है 43,566 रुपया है बचा हुआ मतलब हम इतना अभी और खर्चा कर सकते हैं ठीक है और मेरा already खर्चा कितना किया मैंने 41,432 रुपया मतलब इतना मैंने खर्चा कर दिया है यानि इसको और available credit limit और unbuild spend को आप अगर add करेंगे तो total limit आना चाहिए ठीक है अगर आप इतनों को अभी add करेंगे आप वीडियो पॉस करके भी आप इतनों को add करेंगे तो यहाँ पे यह total limit आ जाएगा तो मतलब कि हमारा unbuild amount और available limit दोनों को मिला के ही मेरा credit limit पूरा हो जा रहा है तो यहाँ पे total outstanding मेरा zero होना चाहिए तो कभी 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 क्या होता है कि अगर आपका जो बिल नहीं भी आया और आप बिल एक्स्ट्रा पे कर दीजिए गर तब भी outstanding amount जो है वो minus में चला जाएगा तो यह कोई घबराने वाली बात नहीं है इसमें क्या हुआ है कि मैंने extra payment कर दिया है तो अब इसका solution क्या है solution कुछ नहीं है आपका जो next bill आएगा उसमें यह adjust होके आएगा आपको इतना payment नहीं करना है अगर minus में दिखा रहा है 4000 तो मुझे 4000 देना नहीं अगर मान लीजिए कि मेरा 4000 माइनस दिखा रहा है और next month जो है मेरा 10,000 भी लाया तो 4000 रुपया उसमें minus हो जाएगा और मेरा जो bill payment करने का रहेगा वो कितना रहेगा 6000 रुपया रहेगा इस तरह का यहाँ पर auto standing amount का जो है अगर minus आ रहा है तो इस तरह का concept है और आपका जो यह minus वाला हटेगा कब next bill में अगर next bill में नहीं हटा तो फिर next bill में यानि bill में ही वो adjust होके आएगा आपको payment करने की जरुआत नहीं है